नमस्कार दोस्तों, expectations from budget 2021 यानी 2021 के लिए परसों यानी 1 फरवरी 2021 को प्रस्तुत होने वाले बजट में हमारी क्या एक्सपेक्टेशन रह सकती है, उसका कुछ खाका हमारे को economic survey से भी मिलता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने economic survey की कुछ highlights रखते हुए, अपने विचार कुछ इन बिंदुओं पर रखते हुए कि आपकी मेरी राय में भारत सरकार को किन विषयों पर और आगे कंट्रीब्यूशन लेकर के जाना है, किधर किधर सुधार के कार्य करने हैं और income tax point of view भी क्या रिलीफ एक्सपेक्ट की जा सकती है, इस पर एक छोटा सा प्रेजेंटेशन आपके सामने लेकर के आ रहा हूं। तो सबसे पहले दोस्तों, what is the financial position of India as a whole, यानी 29 जनवरी 2021 को भारत सरकार ने जो economic survey प्रस्तुत किया सदन में, संसद में, तो उसकी क्या विशेषताएं या उससे क्या highlights निकल करके आ रही हैं। सबसे पहली बात, fiscal deficit about 6.2% as compare to budgeted 3.5%। Naturally sir, Covid 19 से जूझते देश में जहां पब्लिक एक्सपेंडिचर एक प्राथमिकता हो, अगर बजटेड 3.5% के लेवल से फिस्कल डेफिसिट बढ़ता भी है तो ये कोई गलत बात या चिंता की बात नहीं होनी चाहिए। Expected GDP growth for the financial year 21-22 is 12% as compare to contraction of 7.77% in 2021, यानी वित्त वर्ष 2020-21 में सर हमारी जीडीपी 7.7% सिकुड़ गई, जबकि 2021-22 में सर उसमें 11% वृद्धि का अनुमान है। एज पर आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अनुसार India is expected to expected to be fastest growing economy in next two years. ये एक बहुत पॉजिटिव स्टेटमेंट है सर हमारे देश के लिए कि इंडिया आगे कहां लीड करने जा रहा है। एग्रीकल्चर ग्रोथ, एग्रीकल्चर पर सर कितनी समस्याएं हैं, एक एग्रीकल्चरिस्ट को कितनी समस्याएं हैं या एग्रीकल्चर बिल्स पर क्या विवाद है वो हमसे अपरिचित नहीं है, लेकिन फिर भी सर पिछले साल में एग्रीकल्चर ग्रोथ 3.4% रही, जबकि इंडस्ट्रियल एंड सर्विस सेक्टर की ग्रोथ नेगेटिव रही, यानी उनमें कॉन्ट्रैक्शन आया है 9.6% और 8.8% का। v shape recovery की बात की जा रही है सर कि भारत पहले दो क्वार्टर में भारत की रिकवरी नकारात्मक रही और फॉर्चुनेटली उसके बाद में भारत ने शानदार प्रदर्शन करते हुए सर आप सबके सहयोग से भारत ने वापस v shape recovery दिखाई है। And robust GDP collection, robust GST collection and reforms in tax administration is one of the key aspect कि पिछले तीन महीनों से लगातार सर जीएसटी कलेक्शन 1 लाख करोड़ के पार जा रहा है और साथ ही साथ सर भारत सरकार ने इनकम टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन में, जीएसटी एडमिनिस्ट्रेशन में अपनी ओर से जो एफर्ट्स किए हैं रिफॉर्म्स के लिए, उनको भी आगे आने वाले समय में क्या परिणाम वो दिखा पाते हैं, ये एक देखने की बात होगी।
तो आइए दोस्तों यहां बात करते हैं what should be the key areas for improvement और development. Number one, agriculture and health care sector. जैसा मैंने पिछली स्लाइड में आपके सामने बात रखी सर कि कोविड नाइनटीन के पीरियड में भी एग्रीकल्चर सेक्टर ने पॉजिटिव ग्रोथ करी है, जबकि इंडस्ट्रियल सेक्टर और सर्विस सेक्टर में नेगेटिव ग्रोथ रही। तो सर एग्रीकल्चर सेक्टर की इंपॉर्टेंस आप सब समझते हैं कि हम जो भी रोज की अपनी डाइट लेते हैं उसमें एग्रीकल्चर सेक्टर का कितना कंट्रीब्यूशन है। और निश्चित रूप से सर मैं मानता हूं कि प्रेजेंटली जो कृषि बिलों पर विवाद चल रहा है उसमें भारत सरकार को सिग्निफिकेंटली अपने एफर्ट्स लाते हुए उन विवादों को दूर करने का प्रयास करना है। साथ ही दोस्तों हेल्थ केयर सेक्टर में भी विशेष काम किए जाने की जरूरत है, क्योंकि कोविड नाइनटीन ने हमें यह भी दिखाया कि हमारे हेल्थ केयर सेक्टर के प्रति अभी बहुत सारा ऐसा वर्क करना बाकी है ताकि ज्यादा से ज्यादा जनता जनार्दन को हेल्थ केयर के दायरे में लाया जा सके। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एक बहुत बड़ा चैलेंज है सर, क्योंकि हमारा जो यूथ है उसको जब तक हम एम्प्लॉयड नहीं कर पाएंगे तब तक हमारा रियल जीडीपी कंट्रीब्यूशन नहीं आएगा। तो सर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए विशेष एफर्ट्स हों, ऐसा इस आने वाले बजट से एक्सपेक्टेशन होगी। Technical education and digital infrastructure पर दोस्तों बहुत काम किए जाने की जरूरत है, क्योंकि कोविड नाइनटीन के पीरियड में हमने ये बात जरूर देखी कि शहरी क्षेत्रों में तो सर फिर भी आपको मेरे को ब्रॉडबैंड की सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन आप जरा गांव के बच्चों के बारे में सोचिए कि अगर उनके पास में प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध नहीं है तो उनकी एजुकेशन कितनी हैम्पर होती है। तो अभी सर टेक्निकल एजुकेशन में और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रमोशन पर बहुत काम किया जाना बाकी है। Support to self employed people, क्योंकि सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन सर वो है जो एक रोजगार नहीं मांग रहा बल्कि दूसरा किसी के लिए रोजगार क्रिएशन का एफर्ट जरूर कर रहा है। तो ऐसे लोगों को भी सर भारत सरकार को किसी न किसी प्रकार से सपोर्ट सिस्टम डेवलप करके देना होगा। Government spending in infrastructure has been continuously an upsurge, लेकिन फिर भी सर जितना इंफ्रास्ट्रक्चर वृद्धि करता जाएगा भारत का डेवलपमेंट उतना ही तेजी से होगा। Crude oil import bill is one of the crucial factor sir, और क्रूड ऑयल पर सर इसके साथ साथ जीएसटी से रिलेटेड फैक्टर्स भी आप देख सकते हैं कि अभी क्रूड ऑयल में जब हम कुछ पर्टिकुलर पेट्रोल डीजल खरीदते हैं तो उसके जीएसटी की इनपुट क्रेडिट की कोई व्यवस्था नहीं। जब तक यहां पर जीएसटी इनपुट क्रेडिट की व्यवस्था नहीं बनेगी सर, तब तक जो और ट्रांसपेरेंसी हम जीएसटी रिजीम में लाने की बात करते हैं सर, वो भी अभी दूर है। Investment in R and D, R and D mean sir research and development. Bharat विश्व की पांचवी बड़ी इकोनॉमी है सर, लेकिन रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भारत विश्व की दस बड़ी इकोनॉमीज में सबसे नीचे पायदान पर है। यानी हमारे यहाँ पर R and D research and development पर बहुत कम काम किया जाता है सर, और maybe this is one of the reason कि हम नेट नेट में इंपोर्टर्स रहते हैं। लेकिन मैं आपको एक और अच्छी खबर बताता हूं सर कि पिछले वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में भारत का current account balance, current account balance होता है सर इंपोर्ट्स माइनस एक्सपोर्ट या एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। अगर एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट है यानी एक्सपोर्ट ज्यादा है इंपोर्ट कम है, तो सर आपका करंट अकाउंट बैलेंस पॉजिटिव है, और अगर आपके इंपोर्ट ज्यादा है एक्सपोर्ट कम है तो आपका करंट अकाउंट बैलेंस नेगेटिव है। तो फॉर्चुनेटली 2020-21 में भारत का करंट अकाउंट बैलेंस सर पहली बार 17 साल में पॉजिटिव होकर के आया है। अब मैं आपसे बात करता हूं सर टैक्स रिलीफ एक्सपेक्टेशन पर कि टैक्स रिलीफ एक्सपेक्टेशन हमारी क्या-क्या हो सकती है सर। क्या एनहांसमेंट इन स्लैब रेट पर बात की जा सकती है? सर मुझे लगता है कि एनहांसमेंट इन स्लैब रेट अभी के लिए आना मुश्किल होगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी भारत सरकार लगभग 5 लाख रुपए तक की टोटल इनकम वालों को टैक्स लायबिलिटी से फ्री कर चुकी है इंडिविजुअल्स के केस में। तो सर ऐसा लगता है कि स्लैब रेट्स को कुछ तर्कसंगत बनाए जाने की कोशिश की जा सकती है बनस्पत स्लैब रेट्स में सीधे बेसिक एग्जम्पशन लिमिट बढ़ाने के। Enhancement in section 24B and section 80C limits, जैसे अभी होम लोन के लिए सर मैक्सिमम कैपिंग है 2 लाख की सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी पर, साथ ही 80C में डिडक्शन का क्वांटम है सर 1,50,000 रुपए। मैं मानता हूं सर क्योंकि भारत की इकोनॉमी कहीं ना कहीं लोगों के इन्वेस्टमेंट्स पर, सेविंग्स पर भी डिपेंड है, तो इसमें सर 80C या 24B जैसे डिडक्शंस में चेंज किया जाना निश्चित रूप से लोगों के लिए contributory factor as well as economy as a whole beneficiary रहेगा। More tax relief to senior citizen can certainly be expected. Then tax the rich one, हालांकि सर जो धनी हैं वो मेरे से निश्चित रूप से नाराज होंगे इस बात को सुन के सर, लेकिन हमारे यहाँ पर सर जो अमीरी और गरीबी का डिफरेंस है वो निश्चित रूप से पिछले कुछ समय में बढ़ता ही जा रहा है। इस डिफरेंस को, इस गैप को कम करने के एफर्ट सर किए जाने चाहिए। That is a kind of tax, kind of tax related measure which we can expect in the coming budget. Service sector को सर प्रमोट किए जाने की भी आवश्यकता है, क्योंकि सर्विस सेक्टर पर सर जीएसटी की प्रेजेंट रेट 18% काफी हाई रेट में मानता हूं। इस रेट पर अगर भारत सरकार काम करती है तो सर्विस सेक्टर को और बढ़ावा आने वाले टाइम में मिलेगा। तो दोस्तों इसी के साथ में मैं आज की ये वीडियो यहां पर समाप्त करता हूं और आपसे पुनः मिलूंगा 1 तारीख को बजट जैसे ही डिक्लेयर होता है सर, बजट के ऊपर अपनी इनकम टैक्स से रिलेटेड एस्पेक्ट्स पर टिप्पणियां लेकर के। सो आई होप आप लोग बजट का जो ईगरली वेट कर रहे हैं वो आप सबके लिए, हमारे लिए पॉजिटिव रहे, इस देश के लिए डेवलपमेंट ओरिएंटेड रहे।